हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ वो टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, Pregnancy के दौरान ना, Pregnancy के दौरान हमें कौन-कौन सी जांचें करवानी चाहिए, तो आज इस पे हम लोग बात करते हैं। अगर आप लोग गांव एरिया से हैं या आप लोग शहर एरिया से हैं, जहां से भी हैं, ये बिल्कुल एकदम इंपॉर्टेंट है, आप सब लोगों को ये चीज़ करवाना ही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि हमारा जो वीडियो रहे वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो फ्रेंड्स, जब Pregnancy जब कंसीव होता है, Pregnancy कंसीव होने के बाद आ, मतलब कि तीन महीने के अंदर, अगर हम गांव एरिया से हैं, मैं मैं तो गांव एरिया से हूँ इसलिए मैं अभी यहीं की बात कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि Pregnancy जब कंसीव होता है, Pregnancy कंसीव होने के बाद आप तीन महीने के अंदर टीडी के टीके लगवाइए और टीडी के टीके लगवाने के बाद आपको चार जांच, पाँच जांच और करवानी है, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ये आपको तीसरे महीने में करवा ही लेना है। तो वो आपके जांच क्या-क्या है फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले अपना ब्लड टेस्ट करवाना पड़ेगा, उसके बाद आपको अपनी बीपी चेक करवानी पड़ेगी और आपको यूरिन जांच करवाना पड़ेगा, आपको वज़न भी देखना पड़ेगा कि आपका वज़न कितना है और उसके बाद आपको पेट की जांच भी करवानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये पांच जांच जो होते हैं फ्रेंड्स, ये तीसरे महीने में एकदम कंपलसरी है, आप लोग इसको करवाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप गांव एरिया से तो आजकल सरकारी जो संस्थान होता है वहाँ पे तो बहुत आराम से हो सकता है, आपके आसपास सरकारी अस्पताल होगा वहाँ पे ये जांचें निःशुल्क हो जाएंगी। फ्रेंड्स, इसके बाद अगर आप पाँचवें महीने में आते हैं तो आप टीडी के दूसरे टीके ना सेकेंड डोज लगवाइए और सेकेंड डोज लगवाने के बाद फिर आपको ये पांचों जांच करवाना है और इसके साथ साथ आपको थायराइड की भी जांच करवानी पड़ेगी। थायराइड की जांच करवाना मस्ट इंपॉर्टेंट है ना, बहुत ज़रूरी है, आप उसको ज़रूर करवाइए। इसके बाद फ्रेंड्स आप सातवें महीने में आ जाइए। सातवें महीने में आपको टीडी के टीके नहीं लगवाने, क्योंकि जो टीडी के टीके होते हैं वो दो ही लगते हैं, ठीक है। एक आप तीन महीने के अंदर लगवाइए और एक आप चौथे महीने से छः महीने के अंदर लगवाना है। फिर उसके बाद अगर आप सातवें महीने में आते हैं तो सातवें महीने में आने के बाद आपको सिर्फ जांच करवाना है और जांच में फिर वही जांच है कि आपको सबसे पहले ब्लड टेस्ट और बीपी, बीपी की जांच, यूरिन जांच और वजन जांच और पेट जांच करवाना है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स आप नाइन्थ मंथ पे आ जाइए। नाइन्थ मंथ में फिर आपको यही यही जांच करवाना है, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। फ्रेंड्स, क्या होता है, अभी इन जांच के मैं फ़ायदे बता दूं कि इसके फ़ायदे क्या हैं, जो मैं चारों जांच बता रही हूँ। ये चारों जांच आपको चार बार में करवाना है ना, एक आपको तीसरे महीने में करवाना है, एक पाँचवें महीने में, एक सातवें महीने में, एक नौवें महीने में आपको करवाना है। और इसके फ़ायदे ये हैं कि अगर आप ब्लड टेस्ट करवाएंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ब्लड टेस्ट करवाने के बाद कि आपका ब्लड कितना है ना, आपका ब्लड कितना है, तो उसी हिसाब से आप अपने खान पान पे ध्यान दे पाएंगे। क्योंकि जो प्रेग्नेंट लेडीज़ होती हैं उनका जो ब्लड होता है वो चौदह से बारह से चौदह ग्राम के बीच में होता है, जो हीमोग्लोबिन होता है। तो इसलिए आपको वो बिल्कुल एकदम ज़रूरी है कि उसको आप चेक करवाएं। उसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं बीपी की बात कर लूँ, अगर आपका बीपी ज़्यादा हाई रहेगा तो आपको डिलीवरी के समय या फिर Pregnancy के दौरान ही झटके आने लगेंगे। तो इसलिए आपको क्या करना है, अपने बीपी का जो है जांच समय समय पे करवाते रहना है, ठीक है। फ्रेंड्स अगर मैं यूरिन की जांच कर लूँ तो यूरिन में अगर शर्करा की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो उससे कहीं ना कहीं खतरा हो सकता है आपको, आपके बच्चे को, इसलिए यूरिन की जांच भी टाइमली करवाते रहना है। फ्रेंड्स अगर मैं वज़न की जांच कर लूँ, जो वज़न की बात की हूँ, वज़न जांच की जो बात की हूँ फ्रेंड्स, अगर मैं उसके बारे में बात करूँ तो उससे ये पता चलता है कि क्या मेरा वज़न बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। क्योंकि जब बच्चा पेट में आ रहा है तो फिर वज़न बढ़ता है, और वो जो वज़न बढ़ता है उसका क्या होता है कि आ, एक किलो से लेकर के ग्यारह किलो तक हमारा वज़न बढ़ता है Pregnancy के दौरान ना, फर्स्ट मंथ से लेकर के नाइन्थ मंथ तक ग्यारह किलो वज़न बढ़ना चाहिए। तो हम लोग ये देख सकते हैं कि क्या मेरा वज़न बढ़ रहा है या घट रहा है, क्योंकि मैंने कई ऐसे केसेस देखे हैं कि उसमें अगर प्रेग्नेंट लेडीज है, उसका वज़न आज 45 किलो है, मतलब Pregnancy से पहले, अब वो प्रेग्नेंट हो गई, उसका छठवां सातवां महीना भी चल रहा है तो भी उसका वज़न 45 किलो ही रहता है। तो कहीं ना कहीं आप समझ रहे हैं ना कि बच्चे का विकास नहीं हो रहा है, बहुत सारी समस्याएं हैं। तो इस वजह इस वजह से फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि आपको ये वज़न का भी जांच करवाना है। और पेट जांच से पता चलेगा कि हमारा बच्चा कितना मूवमेंट कर रहा है, हमारा बच्चा कितना हिल रहा है, कितना डुल रहा है, बच्चा सेफ़ है या नहीं है। तो इसलिए आपको पेट जांच करवाना भी बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स ये मैंने आपको बता दिया कि Pregnancy के दौरान ना फर्स्ट मंथ से लेकर के नाइन्थ मंथ तक आपको कौन-कौन सी जांच करवानी है। मतलब मैक्सिमम जांचें तो बहुत होती हैं, लेकिन कम से कम इतना जांच आपको करवाना ही है। तो आप लोग इस वीडियो पे, मतलब इस वीडियो के थ्रू आप लोग जान लीजिए कि हमें क्या-क्या जांच करवाना है और क्या-क्या ज़रूरी है। फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए चैनल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.